अब जाता हूँ मैं अपने सेलर सेंट्रल के ऊपर। अच्छा जी, ये मेरा एक फ्रेश सेलर सेंट्रल है जिसके ऊपर अभी तक वर्किंग जो है सच नहीं शुरू की हुई, बिल्कुल फ्रेश सेलर सेंट्रल है। और इसको दिखाने का मकसद ये है कि ये आपको एक पता चले कि इसका इंटरफेस कैसा है, क्योंकि आफ्टर सेलिंग काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं, but as a new seller आप लोगों को क्या क्या चीज़ें देखनी है, क्या चीज़ नहीं देखनी, वो सब चीज़ें मैं अब आप, मैं अभी आपको इस वीडियो के अंदर बताता हूँ। अच्छा जी, यहाँ पर हमारे कुछ टैब्स आ रहे हैं, कुछ पॉपअप्स आ रहे हैं। तो पहला वो कहता है जी एक्सप्लोर एफ बी ए, कि एफ बी ए क्या चीज़ है। अब एफ बी ए का हमें पता है कि जी फुलफिलमेंट बाय अमेजोन का प्रोग्राम है, ये सब चीज़ें उसके बारे में बताई जाती हैं। जो ये वीडियो देख रहे हैं एटलीस्ट उसको पिछली सारी चीज़ों का पता होगा तो वो इस वीडियो के ऊपर आया है। पीछे जितनी भी सारी चीज़ें हैं उनका उसको नो how होगा तो वो सेलर सेंट्रल की तरफ एक्सेस करता है। अदरवाइज़ यहाँ तक आते आते इंसान को काफ़ी एक नॉलेज रिक्वायर्ड होती है जो कि लेकर इंसान यहाँ तक आता है। तो मुझे अगर एफ, एफ बी ए भी क्लियर करना पड़े इस वीडियो के अंदर तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो एफ बी ए के अंदर वो सब चीज़ें बताते हैं कि how Amazon manages all your inventory और सब चीज़ें कैसे क्लियर करवाता है, कैसे पैक वगैरह करना है, जस्ट उसके, उसकी तरफ से एक प्रोग्राम है। अच्छा, सेकंड चीज़ ये है कि न्यूज़ आ रही होती है, आपको रोज़ एक आर्टिकल सामने आ जाएगा, आप उसको क्लिक करके देख सकते हैं कि आज अमेजोन की तरफ से क्या लेटेस्ट न्यूज़ आई है, क्या नहीं आई, ये सब चीज़ें न्यूज़ के कॉलम के अंदर आती हैं। फिर आता है जी ऐड मोर प्रोडक्ट्स। यहाँ पर आपको अपनी प्रोडक्ट, जैसे हम इन्वेंट्री में जाके अपनी ऐड अ प्रोडक्ट करते थे, तो सेम यहाँ से भी आप अपनी लिस्ट लगा सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं है। अच्छा, सेलिंग एप्लीकेशन क्या चीज़ होती है कि <clears throat> आप अक्सर क्या होता है कि अक्सर कुछ कैटेगरीज ऐसी होती हैं जिसके अंदर आपको ब्रांड सॉरी आपको गेटेड कैटेगरीज होती हैं, उनको अनगेट करवाना पड़ता है। करवाने के लिए आपको कुछ एप्लीकेशन सेंड करनी पड़ती हैं वगैरह वगैरह, वो सब प्रोसीजर जो है वो इधर इसके अंदर किए जाते हैं। फिर ये प्रमोट the vouchers, ये कुछ कंपेन्स की टाइप्स हैं, ये ऊपर भी मैं डिस्कस करूँगा अभी बाद में। अच्छा, ट्यूटोरियल्स एंड ट्रेनिंग, ये अमेजोन की तरफ से एक प्रोग्राम है, सेलर यूनिवर्सिटीज़ को कहते हैं। ये आपको यूट्यूब पे भी मिल जाएगा इनका चैनल, और ये सेलर सेंट्रल के अंदर भी ये चीज़ होती है एक, कि आप यहाँ से आके सेलर सेंट्रल के बारे में, अपनी अपने मॉड्यूल्स के बारे में डिफरेंट चीज़ें एक्सप्लोर कर सकते हैं। यानी कि इन्होंने छोटी छोटी दो दो तीन तीन मिनट्स की वीडियोस बनाई भी होती हैं जिसके अंदर ये सारी चीज़ें सेलर सेंट्रल में क्या फंक्शन किस जगह के ऊपर है, किस जगह पे नहीं है, अच्छा काम कैसे करता है F B A, F B M कैसे काम करता है, ये सब चीज़ें उन्होंने छोटी छोटी क्लिप्स के अंदर बनाई हुई हैं। तो आप यहाँ से भी आकर स्टडी कर सकते हैं। अगर सेलर सेंट्रल नहीं है तो आप यूट्यूब पे जाकर वहाँ पर इनका चैनल खोल कर, अमेजन सेलर यूनिवर्सिटी खोल कर आप वहाँ से चीज़ें सीख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये लिस्ट ग्लोबली का एक फंक्शन आता है कि आप ग्लोबली भी अपनी सेलिंग कर सकते हैं, इसको ऑन कर लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सेलर फॉरम्स क्या है कि एक आप कह लें कि एक काफ़ी सारे सेलर्स जो हैं यहाँ पर अपने क्वेश्चंस पूछते हैं और आप जैसे सेलर्स उनका जवाब देते हैं। ये फॉरम्स एक बनाया हुआ है इन लोगों के लिए कि सेलर्स आपस में कम्युनिकेट कर सकें। किसी को कोई मसला आता है यहाँ पर जाके वो अपना क्वेश्चन पुट करता है और उसको उसका रिस्पॉन्स मिल जाता होता है। सिंपल सा ये पाँच छः टैब्स जितने भी हैं इनके अंदर सिंपल सी इतनी चीज़ें और कुछ भी नहीं है। अच्छा, अगर मैं बात करूँ इन मेन चीज़ों की, जो ऊपर काम की चीज़ें हैं, इनके अंदर भी कुछ काम की और कुछ काम की नहीं है। तो मैं वन बाय वन करके आपको सब चीज़ें बताने की कोशिश करूँगा और हम इसको सीखने की कोशिश करना शुरू करते हैं अब। अच्छा, मार्केट प्लेसेस हैं कि आपको अलाउ करते हैं, आप कितनी मार्केट प्लेसेस में काम कर सकते हैं, किस किस मार्केट में आपको अलाउ किया हुआ है। अमेजन डॉट को के, डॉट को डॉट यू के के, यानी यूके के Amazon Seller Central ने आपको और कितनी मार्केट्स पे एक्सेस दी हुई है। यहाँ से अगर ऑर्डर आता है तो आप जाकर इनको भी दे सकते हैं अपने ऑर्डर। ये दूसरा आता है कि आप ऑर्डर्स आपको कितने आए हैं, आज क्या ऑर्डर्स आए हैं, कितने आए हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पर ये बता रहा होता है। एज I told कि मेरा फ्रेश अकाउंट है, इसकी इसकी वजह से यहाँ पर अभी तक कोई ऑर्डर नहीं है, यूके का अकाउंट है ये। टुडे सेल्स के आज के दिन में मुझे कितने पाउंड्स की सेल आई है, this and that, simple, और कुछ भी नहीं है इसके अंदर। बायर्स मैसेज के मुझे कोई मैसेज आता है, अच्छा यहाँ पर भी बायर्स मैसेज शो होते हैं और एक ये टॉप राइट के ऊपर यहाँ पर भी शो होते हैं कि आज मतलब बायर ने मुझे क्या मैसेज किया है, कोई कस्टम चीज़ मांगी है, कुछ किया है, कुछ भी किया है, तो यहाँ पर शो हो जाते हैं। बाय बॉक्स विंस क्या होता है? अच्छा, बाय बॉक्स एक कॉन्सेप्ट है कि ये होलसेल के अंदर ड्रॉप शिपिंग में ज़्यादातर आता है, बट पीएल के अंदर भी काम आता है। अब बाय बॉक्स क्या होता है कि आपको बाय बॉक्स विन करना पड़ता है। बाय बॉक्स किन चीज़ों से विन होता है कि आप एक तो क्वालिटी सर्विस दे रहे हो, आपकी प्राइसिंग बहुत अच्छी हो, आपसे कस्टमर आते हैं, आपको कोई नेगेटिव फीडबैक्स ना आ रहे हो, आप ऑन टाइम डिलीवरी कर रहे हो, सब चीज़ों को कैलकुलेट करके एक परसेंटेज बनाई जाती है जिसको बाय बॉक्स कहा जाता है। तो एक अमूमन पीएल के अंदर आपकी 75, 80, 85 से ऊपर ही परसेंटेज रहनी चाहिए, 90% तक भी जानी चाहिए कम से कम। मैंने आपको बोला कि 75, 80, लेकिन लाजमी नहीं कि आप इतनी अगर परसेंटेज रखते हैं तो आपका बाय बॉक्स विन अच्छा है। एज अ पीएल सेलर आपकी 90 तक होनी चाहिए बाय बॉक्स की परसेंटेज, ठीक है। अच्छा, टोटल बैलेंस बताता है कि आपके पास कितना कितनी अमाउंट अभी तक आपके सेलर सेंट्रल में पड़ी हुई है। अच्छा, आईपीआई क्या होता है कि ये होता है कि इन्वेंट्री प्लानिंग होती है। यहाँ पर इन्वेंट्री प्लानिंग इंडेक्सिंग होती है कि आप अमेज़न सजेस्ट करता है सजेस्ट करता है बताता है आपको बल्कि कि आपकी इतनी इन्वेंट्री रह गई है, इतना आपने मंगवानी है वगैरह वगैरह, सब चीज़ें उसको इंडेक्सिंग फॉर्म के अंदर आपको बता रहा होता है कि क्या चीज़ ख़त्म होने वाली है, कितनी और आनी है, वो सब चीज़ें प्लानिंग करता है बेसिकली इन्वेंट्री की, ठीक है। ग्लोबल प्रमोशनल सेल्स, अगर आपने ग्लोबल लेवल पे कोई एडवर्टीजमेंट्स वगैरह करनी है वो यहाँ पर से चीज़ें की जाती हैं। बट काम की चीज़ें अगेन सिर्फ होता है सुबह सुबह उठ के हमने ऑर्डर्स कितने आए हुए, सेल्स कितनी आई आज के दिन, हमारे पास टोटल बैलेंस कितना पड़ा हुआ है, बायर्स का कोई मैसेज तो नहीं आया, बस ये तीन चार चीज़ें देखनी है और कुछ भी नहीं देखना होता हमने सेलर में। बाकी ये जो मैंने नीचे चीज़ें बताई हैं ये भी कोई नहीं देखता होता, बस मेन चीज़ें सिर्फ ये पहली लाइन के अंदर लिखी हुई है। इसके अलावा कैटलॉग में अगर मैं आऊँ तो कैटलॉग में ऑप्शन देता है ऐड अ प्रोडक्ट। मैंने एक वीडियो के अंदर अपनी I guess कोई वीडियो थी जिसके अंदर मैंने बताया था, स्पेशली एक वीडियो अलग से बनाई हुई है जिसके अंदर मैंने एक पूरी लिस्टिंग अपलोड करना सिखाई है कि लिस्ट कैसे अपलोड करते हैं हम अमेज़न के ऊपर अपने, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड अ प्रोडक्ट पे अगर हम क्लिक करते हैं तो हमें ये ऑप्शन देता है कि आप किस तरह से अपनी लिस्टिंग अपलोड कर सकते हैं। अच्छा, सेकंड चीज़ ये है कि कंप्लीट योर ड्राफ्ट, अगर आप कोई लिस्ट कर रहे हैं और करते करते आपको कोई काम ज़रूरी याद आ गया तो आपको एज अ ड्राफ्ट सेव कर देता है ये, तो आप किसी भी टाइम आके उस ड्राफ्ट को क्लिक करें और अपनी जो इनकम्प्लीट लिस्टिंग रह गई थी उसको आके आप यहाँ पर से आप कंप्लीट कर सकते हैं। अच्छा, व्यू सेलिंग एप्लीकेशन, <clears throat> जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये वो फीचर है कि आपके पास फॉर एग्जांपल आपको कोई कैटेगरी अनगेट करवानी है, समहाउ कोई एप्लीकेशन देनी है उसके लिए कि मेरी कैटेगरी, जैसे आपने लिस्ट लगाई हो, कोई ऐसी प्रोडक्ट है जिसके लिए आपको बाद में पता चला है, अमेज़न कहते हैं कि इसके लिए मुझे आ, वो आप ला के दो, सर्टिफिकेट ला के दो कि ये प्रोडक्ट किसी को हार्म नहीं पहुँचा सकती, ठीक है। गेटेड कैटेगरीज में अक्सर ये मसला होता है, तो फिर आपको फिर एप्लीकेशंस करनी पड़ती हैं कि जी हमने तो गेटेड कैटेगरी में काम किया, अनगेट में नहीं किया वगैरह वगैरह, ठीक है। और सॉरी, अनगेट कैटेगरी में काम किया, गेटेड में नहीं काम किया। अब डिफरेंस क्या है, गेटेड कैटेगरीज वो होती हैं जिनके अंदर Amazon as a new seller आपको अलाउ नहीं करता, ठीक है। अगर मैं जाके बेचना शुरू कर दूँ, छुरी बेचना शुरू कर दूँ, केमिकल्स बेचना शुरू कर दूँ, फूड आइटम्स, बेवरेजेस वगैरह बेचना शुरू कर दूँ, तो these items are basically gated, ठीक है। तो मैंने इनसे बचना है as a new seller, ungate में काम करूँगा मैं। अच्छा, इसके बाद इन्वेंट्री आती है। ये टैब सबसे ज़रूरी टैब है, इसके इस पूरे टैब मेन मेन चीज़ें जो है वो सबसे ज़रूरी हैं, बाकी इसके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हमने छोड़ देनी है। पहला कहते हैं जी मैनेज इन्वेंट्री। मैनेज इन्वेंट्री और manage F B inventory both are same, और जो थर्ड नंबर पे आ रहा है मैनेज सेलर फुलफिल प्रोडक्ट्स, तीनों सेम ही है। फ़र्क यह है कि मैनेज इन्वेंट्री के अंदर वो आपको बताता है कि आपकी F B M plus F B A inventory कितनी है, यानी कि हम एक, एक सेलर अकाउंट से एफ बी ए भी कर सकते हैं, एफ बी एम भी कर सकते हैं, यानी कि मेरी कुछ प्रोडक्ट्स में एक ही प्रोडक्ट बेशक मैं एफ बी ए पे भी लगा सकता हूँ, वही प्रोडक्ट मैं एफ बी एम पे भी लगा सकता हूँ, कोई मसला नहीं है, ठीक है। तो मैनेज इन्वेंट्री में बताता है कि आपकी कितनी इन्वेंट्री जो है, कितनी एफ बी ए पे चल रही है, कितनी एफ बी एम पे चल रही है, यानी एज अ होल बताता है। जबकि मैनेज एफ बी एम में हम जाएंगे तो सिर्फ हमें वही प्रोडक्ट्स दिखाएगा जिनके साथ हम एफ बी ए पे काम कर रहे हैं, जिसके साथ हम अमेज़न के साथ काम कर रहे हैं, वो हमारी पैकिंग वगैरह रैप करके भेजना, वो सारी चीज़ें अमेज़न खुद कर रहा होता है। फिर इंप्रूव लिस्टिंग क्वालिटी यहाँ पर हमें देता है अमेज़न की, आपकी सजेशन देता है कि आप अपनी लिस्टिंग को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, this and that. इसके अलावा कोई फंक्शन नहीं है इसके अंदर। अच्छा, pan European F B inventory, इसके अंदर ये होता है कि आपको ये अलाउ करता है, अमेज़न कहता है कि आपको, जैसे मैंने मार्केट प्लेसेस का बताया था कि थर्टीन है, तो लेकिन यहाँ पर आपकी इन्वेंट्री इन जगहों पर नहीं है, आपकी इन्वेंट्री सिर्फ यूके में पड़ी हुई है। यहाँ से अगर आपको जर्मनी यूके से ही जाएगा, तो इस कैटेगरी के अंदर pan European F B inventory के अंदर अमेज़न कहता है कि अगर आपको डिफरेंट जगहों से ऑर्डर्स आ रहे हैं तो आप अब हमारी इन्वेंट्री, मतलब जो आपकी इन्वेंट्री आपने हमारे पास रखवाई हुई है, अगर आप चाहते हैं तो हम दूसरे ममालिक में भी थोड़ी थोड़ी रखवा देते हैं। तो इसके लिए इनेबलिंग करनी पड़ती है और कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और कुछ सेलर्स ये pan European F B inventory on करते हैं और कुछ नहीं करते। अच्छा, उसके बाद आता है manage fulfil seller fulfil products, यानी कि एफ बी एम प्रोडक्ट्स को मैनेज करना, इन्वेंट्री प्लानिंग, वही अपनी इन्वेंट्री को प्लान करना, कितनी ख़त्म हो गई है, रिप्लेनिश कितनी है और कितनी ऑर्डर करनी है और अभी कितने पीसेस रह गए हैं, जस्ट इसके अंदर कोई चीज़ नहीं है। अच्छा, आपको एक चीज़ बताऊँ कि बार बार घूम घूम के सेम वही चीज़ें बार बार आती रहेंगी, तो घबराना नहीं है। ऐड अ प्रोडक्ट आ जाएगा, किस तरह प्रोडक्ट ऐड करनी है, फिर आ जाएगा ऐड प्रोडक्ट्स वाया अपलोड। ये एक्सेल की शीट के अंदर हम अक्सर अपनी प्रोडक्ट्स को ऐड करते हैं। पहले तो हम ऐड अ प्रोडक्ट्स हम सिंगल सिंगल करके प्रोडक्ट ऐड करते हैं, जबकि add a product via upload ये होता है कि हमें एक एक्सेल की शीट डाउनलोड करनी पड़ती है, तो हम वो शीट के अंदर सारा डाटा डालते हैं और यहाँ से वो एक्सेल की शीट अपलोड करते हैं, तो हम बल्क के अंदर काफ़ी सारी प्रोडक्ट्स इकट्ठे सेलर सेंट्रल पे अपलोड कर देते हैं। फिर इन्वेंट्री रिपोर्ट्स हैं, वही बात की रिपोर्ट से हमें पता चलता है कि हमारी कितनी इन्वेंट्री खत्म हो गई, कितनी मंगवानी है, सेल ग्लोबली का फंक्शन आ जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट इस जगह के ऊपर ये मैनेज एफ बी शिपमेंट्स।
मैनेज एफ बी शिपमेंट्स क्या होता है कि आप यहाँ से शिपमेंट प्लान बनाते हैं। लेट सपोज मेरी इन्वेंट्री ख़त्म होने वाली है या मैं फर्स्ट टाइम सेलिंग कर रहा हूँ, तो मैं अपनी प्रोडक्ट को लिस्ट करने के बाद यहाँ पर से शिपमेंट प्लान बनाऊंगा, जो कि मुझे चाइना वालों से कांटेक्ट करना पड़ेगा, उनको उनसे एड्रेस लेना पड़ता है मुझे शिपमेंट प्लान बनाते हुए, और अपना एड्रेस देना पड़ता है वेयर हाउस का चाइना वालों को, ताकि फिर वो जाकर लॉजिस्टिक कंपनीज को बेसिकली जो कि फ्रेट फॉरवर्डर्स होते हैं उनको अपना एड्रेस देना होगा, वो अपना देंगे तो यहाँ पर मैं आके पुट करूँगा। यहाँ से फिर मुझे आइटम लेबल्स कुछ होते हैं वो प्रिंट करवाने पड़ेंगे, शिपमेंट लेबल्स होते हैं वो प्रिंट करवाने के बाद वो मेरे कॉटन्स पे लगाएंगे चाइना वाले जो फ्रेट फॉरवर्डर्स बैठे हुए हैं, लगाकर फिर वो उसको फिर भेजेंगे यूके के अंदर उस एड्रेस पे जो कि मैं एड्रेस उनको शिपमेंट प्लान बनाते हुए निकाल कर दूंगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट मैनेज एफबीए शिपमेंट है इस पूरे के अंदर, सबसे इंपॉर्टेंट टैब ये है। मैं शिपमेंट प्लान भी बनाना सिखाऊंगा आपको नेक्स्ट वीडियोस के अंदर। मैं आपको बहुत सारी और भी छोटी छोटी ट्रिक्स और बड़ी बड़ी चीज़ें जितनी भी हैं मैं आपको सिखाता रहूँगा। आपको जो चीज़ नहीं आती आप क्वेश्चंस मुझसे करें, कमेंट बॉक्स में करें आप नीचे, और मैं आपको उसका रिप्लाई दूंगा। अच्छा, अपलोड इमेजेस, अगर आपने इमेजेस अपलोड करनी है दिस एंड दैट, सिंपल से ये upload images, upload and manage videos. अच्छा, ये अगर आपका ब्रांड अप्रूव होगा तो आपको <clears throat> ऑप्शन देता है कि आप वीडियोस भी अपलोड कर सकते हो और product dimensions and manage part finder. Simple ये है कि जब आपका ब्रांड रजिस्टर हो जाता है, आपका ब्रांड रजिस्टर होता है, तो आपको ये मजीद फंक्शंस देता है कि आप किस तरीके से अपनी वीडियोस और अपने E B C content basically A plus content को मैनेज कर सकते हो। सिंपल से यहाँ पर से मैनेज मैनेज प्रोडक्ट डॉक्यूमेंट्स में जाकर आप इसको जाएंगे आके तो वो आपको ऑप्शन देगा कि आप अपनी रजिस्ट्रेशन की तरफ चले जाएँ, ब्रांड की रजिस्ट्रेशन की तरफ चले जाएँ। जस्ट इसके अंदर सिर्फ इतना ही है। फिर प्राइसिंग का कॉलम आता है कि आपकी प्राइसिंग हेल्थ किस तरीके से जा रही है, यानी कि आपकी health according to your competitors ठीक है या बहुत कम है या बहुत ज़्यादा है। प्राइसिंग हेल्थ बेसिकली सजेशन होती है कि आप अपनी, आपको पता चलता है उस कॉलम में जाके कि मैंने जो अपनी प्राइस रखी हुई है आदर वो इतनी ठीक है, सजेशन मिल रही होती है वहाँ पर कि मैं उसको इस प्राइस में अगर बेच रहा हूँ तो ठीक है कि नहीं, या मुझे थोड़ी सी कम कर लेनी चाहिए या ज़्यादा कर लेनी चाहिए। जस्ट इतना ही है इसके अंदर। मैनेज प्राइसिंग आप जाके थोड़ी बहुत अपनी प्राइसिंग चेंज कर सकते हैं कि जी मेरी प्राइस अब ऊपर कर दूँ या नीचे कर दूँ, सजेशन देखने के बाद आप चेंज कर दें। ऑटोमेट प्राइसिंग का ये है कि इसमें अगर आप इस फंक्शन को अनेबल करते हैं तो आपको पता चल जाता है कि ये कंपेटिटर फॉर एग्जांपल बीस पाउंड की बेच रहा था और मैं बेच रहा था अठारह की, तो वो अठारह पे अगर जंप करता है तो मैं ऑटोमेटिकली सिक्सटीन पे चला जाऊँ। तो ये ऑटोमेशन सी लगी हुई होती है, इसमें और कोई रॉकेट साइंस नहीं है बेसिकली। फी डिस्काउंट्स वगैरह, डिस्काउंट्स वगैरह की चीज़ें होती हैं प्राइसिंग के ऊपर, और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। ऑर्डर्स, ऑर्डर्स के अंदर इस पूरे टैब के अंदर दो या तीन फंक्शंस बहुत ज़रूरी है। मैनेज ऑर्डर्स देखना कि ऑर्डर्स कितने आए हैं वगैरह वगैरह। फिर आता है create M C F order, M, M C F orders, तो ये भी देखने पड़ते हैं। इसके अंदर भी कोई इतनी रॉकेट साइंस नहीं है, जस्ट इसमें ये है कि आपको ऑर्डर्स जो आपके वो वाले होते हैं कस्टम ऑर्डर्स बेसिकली आपको वो बनाने पड़ते हैं, ठीक है, और कुछ भी नहीं है इसके अंदर। ऑर्डर रिपोर्ट्स आती है, यहाँ से आप रिपोर्ट्स निकाल सकते हैं अपनी कि आपको पिछले कितने दिनों के कितने ऑर्डर्स आए थे और क्या हिसाब गया था। आप इनवॉइसेस बना सकते हैं उनके लिए, अपने कस्टमर्स के लिए। अच्छा जब एक चीज़ बोलने लगो, मैं भी आप लोगों को समझना है, वैट एक चीज़ होती है, टैक्स स्टेशन होती हैं यूके के अंदर। तो वैट जब आप रजिस्टर्ड होते थे ना पहले, मैं दो केसेस आपको बताता हूँ। जब आप पहले वैट रजिस्टर्ड नहीं होते थे ना, तो आपको अमेज़न कहता था कि मैं आपकी जो इनवॉइस बनाऊंगा कस्टमर की, वो आपको खुद सॉरी बनानी पड़ेगी, खुद बनाए जैसे मर्जी बनाए, मैं नहीं बना के दूंगा। तो लेकिन बाद में ये हो गया था कि आप बेशक वैट रजिस्टर्ड हैं या नहीं हैं, मैं आपको फिर भी बना के दूंगा। अमेज़न कहता है मैं आपको फिर भी आपको इनवॉइस बना दूंगा जो कि कस्टमर को दी जाती है। I know ये वाला पार्ट जो है मैंने पिछले तीस चालीस सेकंड में जो बोला है, मोस्टली लोगों को नहीं समझ आया होगा, लेकिन जिनको आए अच्छी बात है, जिनको नहीं आया तो मैं आगे वैट के ऊपर भी वीडियोस बना दूंगा, आप कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है, उसके ऊपर भी एक्सप्लेनेशन दे दूंगा मैं। Upload order released files, manage returns, यहाँ से रिटर्न्स आपके पास आए हैं, कुछ भी आए हैं तो आप यहाँ से उसको मैनेज कर सकते हो। किसी सेलर ने, किसी बायर ने आपको आपकी प्रोडक्ट वापस दी है, ठीक है। इसके अंदर सिर्फ मैनेज ऑर्डर्स, ऑर्डर रिपोर्ट्स और मैनेज रिटर्न्स, सिर्फ ये तीन काम की चीज़ें हैं। अच्छा, अब हम आते हैं कंपेन्स के ऊपर। तो ये कहता है जी कंपेन मैनेजर, ये मैंने आपको एक प्रॉपर सी अपनी सिक्सटीन वीडियो में बताया था कि पीपीसी कैसे चलानी है। आप यहाँ पर जाते हैं, अपनी पीपीसी सेटअप करते हैं और ये सब चीज़ें मैं वहाँ आपको डिटेल बता चुका हूँ। फिर आते हैं जी ए प्लस कॉन्टेंट मैनेजर। अब ये क्या चीज़ है, आपको मैंने बताया था कि ए प्लस कंटेंट या फिर ई बी सी बोला जाता है, इसे इन्हांस ब्रांड कंटेंट बोला जाता है। ये क्या होता है कि आप अपना ब्रांड रजिस्टर करवाते हो अमेज़न के ऊपर और आप कहते हो कि ब्रांड रजिस्टर मेरा हो गया, अब ये ना, ये जो नाम है, ये जो लोगो है, ये जो कुछ भी है, ये अब मेरा रजिस्टर्ड हो गया, अब ये कोई और बंदा मेरे नाम से सेलिंग नहीं कर सकता। तो जब आप ये करवा लेते हो, ब्रांड रजिस्टर करवा लेते हो अपना बेसिकली, तो आपको अमेज़न अलाउ करता है कि आप अपनी वीडियोस भी लगा सकते हो अपने प्रोडक्ट पेज के ऊपर, आप उसके बारे में कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये आपको फंक्शन मिलता है एक ब्रांड रजिस्ट्रेशन के बाद। फिर कुछ प्रोग्राम्स होते हैं, wine program, deals, vouchers, prime exclusive documents, manage promotions, ये उसके ही प्रोग्राम्स हैं। जिस तरह हम सेलर सेंट्रल के अलावा जब हम as a buyer Amazon dot co dot U K या फिर अमेजन डॉट कॉम पे जाते हैं एज अ बायर, ठीक है, दूसरी वेबसाइट, ये जो सेलर सेंट्रल होता है ये एज अ सेलर प्लेटफॉर्म है, जबकि जो बायर प्लेटफॉर्म है वो अमेजन डॉट कॉम होगा या फिर Amazon dot co dot U K होगा, ठीक है। जब आप उन पे जाके फ्रंट पेज खोलते हैं तो आपको लिखी हुई डील्स नजर आ रही होती हैं, बल्कि आपको खोल के दिखा देता हूँ, मुझे पता नहीं समझ आ रही होंगी आपको। <clears throat> अच्छा अच्छा, तो इस तरह के जो पहले पेज के ऊपर डील्स वगैरह आ रही होती हैं, ये पहले पेज पे सारी चीज़ें शो हो रही हैं। तो इस जगहों पर आने के लिए आपको इस तरह के ऑप्शंस देता है कि आपने कोई वाइन प्रोग्राम चलाना है, डील्स प्रोग्राम चलानी है, कोई डील्स डिस्काउंट्स करने हैं, तो सारे आपको यहाँ पर से ये चीज़ें मिलती हैं, ठीक है। ये फ्रंट पेज के ऊपर जैसे ही आप लॉगिन करते हो सारी चीज़ें नज़र आ रही होती हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद स्टोर्स, मैनेज स्टोर, अच्छा इसको क्लिक करके आप अपना फिर स्टोर देखें, उसको फिर रजिस्टर करवाएं। इसके आगे और कुछ भी नहीं है, ये रजिस्ट्रेशन की तरफ का प्रोसेस है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको रजिस्ट्रेशन पे ले जाएगा। अच्छा, ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ हैं, फुलफिलमेंट प्रोग्राम्स के बारे में, explore program, custom program, market place product guidance. अच्छा, ये सिर्फ प्रोग्राम्स ही बताया गया कि आप अपने सेलर सेंट्रल को सिर्फ उसके बारे में चीज़ें बताई गई कि आप एफ बी ए करते हैं तो हम ऐसे फुलफिलमेंट उसकी करते हैं, मजीद प्रोग्राम्स को आप एक्सप्लोर करें तो उसमें ये चीज़ें मिलती हैं। अच्छा, कस्टम प्रोग्राम्स, ये अमेजन की तरफ से जो जो चीज़ें आई हुई हैं, न्यू न्यू फीचर्स आए हुए हैं जस्ट इसके अंदर वो चीज़ें हैं। आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से अपनी इन्वेंट्री को, सॉरी अपनी प्रोडक्ट को अप कर सकते हैं, कैसे उसको ग्रो कर सकते हैं, जस्ट ये चीज़ें हैं।
रिपोर्ट्स में अगर हम आते हैं तो हम यहाँ से अपनी पेमेंट चेक कर सकते हैं कि हमारे पास अभी कितनी पेमेंट है या क्या हिसाब आया उसका। और इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा चीज़ चेक करने वाली होती है वो होती है रिटर्न रिपोर्ट्स और manage your VAT. As a new seller हमें वैट पे इतना फोकस नहीं करना चाहिए। वैट के ऊपर वीडियो बताऊंगा, बनाऊंगा कि एक थ्रेशोल्ड थ्रेशोल्ड होता है, उसको क्रॉस करना होता है। अगर जब आप उसको क्रॉस कर देना तो आपको फिर वैट पड़ती है। तो इसके अंदर इतना कोई ख़ास चीज़ नहीं है, वो मैं आपको बाद में चीज़ें बता दूंगा। अच्छा, नेक्स्ट वीडियो के अंदर वैट के लिए स्पेशली एक बनाऊंगा। अच्छा, हम परफॉर्मेंस पे जाते हैं, अपने अकाउंट की परफॉर्मेंस देख सकते हैं कि अकाउंट कैसा चल रहा है, कैसा नहीं चल रहा। अकाउंट हेल्थ पे जब मैं क्लिक करूँगा तो ये मुझे बताएगा कि मेरी आ, कि मेरे अकाउंट की हेल्थ किस तरीके से कितनी एक जा रही है, मेरे रिटर्न्स कितने आए हैं, मैंने नेगेटिव फीडबैक्स कितने उठाए हैं अभी तक, मैंने शिपमेंट कितनी देर से की है, ये सब चीज़ें। अकाउंट हेल्थ बेसिकली इन तीन चीज़ों पर मुश्तमिल होती है, customer service performance, policy compliance और डिलीवरी परफॉर्मेंस। ठीक है, अब कस्टमर सर्विस के अंदर ये तीन चार चीज़ें आती हैं कि नेगेटिव फीडबैक अगर आपको मिला है, A to Z guarantee claims और आपको चार्ज बैक क्लेम्स मिले हैं तो आपको ख़तरा आ सकता है कि आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो सकता है। अब ये कहते हैं कि जो आपका I D R है, इनवॉइस डिफेक्ट रेट, वो अंडर फाइव परसेंट, जो आपका ओ डी आर है, ऑर्डर डिफेक्ट रेट, वो आपका अंडर वन परसेंट रहना चाहिए। ऊपर जाएगा तो at the risk of deactivation पे आ जाएगा आपका अकाउंट। पॉलिसी कंपाइलेशन के अंदर इस छोटी छोटी चीज़ें आती हैं, यहाँ पर अभी सारों पे जीरो लिखा रहा है, लेकिन इनमें से कोई भी एक पॉलिसी मैंने वायलेट की तो यहाँ पर वन आ जाएगा, टू आ जाएगा कि इतनी दफ़ा मैंने वायलेट किया, और ज़्यादा दफ़ा हो जाए तो ये फिर अकाउंट फिनिश कर देते हैं, फिर आप बैठे रहते हैं। ठीक है, <laughs> अच्छा, डिलीवरी परफॉर्मेंस में जाता हूँ तो आ, कहते हैं कि अगर आपने लेट डिस्पैच किया अपना ऑर्डर, आपने जो प्री फुलफिलमेंट कैंसलेशन रेट, अगर आपने कैंसलेशन कर ऑर्डर्स की कैंसलेशन करना और वैलिड ट्रैकिंग रेट। अच्छा, होता ये कि अक्सर ड्रॉप शिपिंग के अंदर लोग क्या करते हैं कि ट्रैकिंग लिंक जो होता है वो अच्छा एग्जैक्ट ट्रैकिंग लिंक नहीं डालते, थर्ड पार्टी से डाल रहे होते हैं तो अमेज़न पकड़ लेता होता है। बहरहाल ड्रॉप शिपिंग भी एक अच्छी चीज़ है, करें जिसको जहाँ से जो फ़ायदा होता है वो चीज़ करें। और ये उनकी परसेंटेज लिखी हुई है कि आपकी अगर इतने परसेंट से ऊपर चला जाएगा तो आप पे डीएक्टिवेशन का चांसेस ज़्यादा है। इतने से अगर आपका पी एफ सी आर ऊपर चला जाएगा तो टू पॉइंट फाइव, अगर आपका वी टी आर ऊपर चला जाएगा नाइन्टी फाइव परसेंट से ऊपर तो आपको आ, पड़ सकती है। ठीक है, यानी इतने इनके अंडर अंडर रहना चाहिए आपके अकाउंट हेल्थ को। अच्छा, वापस आता हूँ अकाउंट हेल्थ पे फीडबैक्स आपको कितने मिले हैं, क्या क्या मिले हैं फीडबैक्स, वो होता है कस्टमर की तरफ से रिव्यू, रिव्यूज़ बेसिकली आप समझ लें। ठीक है, क्लेम्स कितने, A to Z guarantee claims, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सारे के सारे क्लेम्स आते हैं जिसके अंदर आपको फीडबैक्स के क्लेम्स, लेट डिस्पैचिंग के क्लेम्स, सारे के सारे वो आते हैं। कस्टमर को आपकी प्रोडक्ट पसंद नहीं आई उस चीज़ का क्लेम, या कोई हज़ार किस्म के क्लेम्स आ जाते हैं इसके अंदर। ठीक है, अच्छा, चार्ज बैक क्लेम्स आते हैं कि पैसे वापस दे देना कस्टमर्स वगैरह को, सब चीज़ों के क्लेम्स होते हैं छोटे मोटे। ठीक है, परफॉर्मेंस नोटिफिकेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट टैब है जो कि मैं खोल कर नहीं दिखा सकता। द रीज़न इसके इसके अंदर आ, मेरी लिखी हुई कुछ नोटिफिकेशंस हैं, और क्योंकि ये अकाउंट जो था बेसिकली सस्पेंड था तो मैंने इस अकाउंट को खोला है, और डी डीएक्टिवेटेड था तो इसको मैंने एक्टिवेट की है खुद ही। तो कुछ चीज़ें मैंने जमा करवाई थी तो मैं ऑब्वियसली बात है कॉल कर नहीं दिखा सकता कि किस तरीके से मैंने इस अकाउंट को अपना वापस रिएक्टिव किया है। तो नोटिफिकेशंस का बेसिकली मकसद ये है कि आपको यहाँ पर पता चलेगा जो आपकी ईमेल के ऊपर, जो आपके ईमेल के ऊपर नोटिफिकेशंस आ रही होती है अमेज़न की तरफ से, तो यहाँ पर भी आ रही होती है। तो यहाँ पर से आप जाकर ईजिली अपनी नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं और उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली अपनी चीज़ें सबमिट करवा के अपने अकाउंट को वापस खुलवा सकते हैं। Voice of customer, seller university कुछ भी नहीं है। सेलर यूनिवर्सिटी मैंने आपको बताया था कि आप यहाँ से जाके इनके दो दो तीन तीन मिनट्स की वीडियोस पड़ी होंगी, उसको आप देख लेते हैं। फिर ये पार्टनर प्रोग्राम आता है, इसके अंदर वो आपको वो कहेंगे कि जी अपनी एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें अपने पास, ये वो चक्कर छोटे मोटे, कोई इतना ज़रूरी टैब नहीं है ये वाला भी। बी टू बी भी इतना हमको ज़रूरी नहीं है। इसके अंदर मैं जनरल सा बताता हूँ, वो कहते हैं कि अगर आपने एज अ बिजनेस प्रोफाइल अपनी किसी बिजनेस कंपनी के साथ ट्रेडिंग वगैरह करनी है तो आप इसके अंदर एनरोल हो जाएँ। कुछ नहीं है इसके अंदर इतना खास। मेन चीज़ें फिर बताता हूँ क्या है, कैटलॉग है, ऐड अ प्रोडक्ट, यहाँ से भी आप प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं, इन्वेंट्री में जाके यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है। ऐड अ प्रोडक्ट बहुत इंपॉर्टेंट टैब है कैटलॉग का, इन्वेंट्री का ये बहुत इंपॉर्टेंट टैब है, प्राइसिंग का, ऑर्डर्स का, एडवर्टाइजिंग का। उसके बाद स्टोर्स इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ग्रोथ नहीं है, रिपोर्ट्स अगर आपने देखनी है तो आप यहाँ से देखते हैं। परफॉर्मेंस नोटिफिकेशन का बहुत इंपॉर्टेंट टैब है, यहाँ पर इधर अगर आप क्लिक करें तो इंपॉर्टेंट टैब सिर्फ कैटलॉग है, इन्वेंट्री है, प्राइसिंग का, ऑर्डर्स है, एडवर्टाइजिंग है और अपना परफॉर्मेंस नोटिफिकेशन और रिपोर्ट्स है। बाकी कुछ इसमें खास जानने के लिए नहीं है। यहाँ पर मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपको कस्टमर्स की मैसेज आ सकते हैं। हेल्प ये होता है कि अगर आपने अपने आपने अपील करनी है, बेसिकली केस खोलना है आपने अमेज़न के साथ, तो आप हेल्प पे क्लिक करते हैं। हेल्प पे क्लिक करने के बाद आपको वो मजीद आगे ऑप्शंस पे लेके जाता है। इसके ऊपर भी मैं एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, आप लोग कमेंट्स करके बताते रहें कि मैं किन किन चीज़ों के ऊपर बनाऊँ। तो यहाँ पर हेल्प के ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो मैं अपना केस खोल सकता हूँ। केस पे फिर मैं उनको अपील कर सकता हूँ कि मेरे ये मसले हैं, आप मैं कैसे सॉर्ट आउट करूँ, तो अमेज़न उसको सॉर्ट आउट कर देता है। सेटिंग्स के अंदर अगर मैं जाऊँ तो ये एक नया फीचर आया था यूज़ न्यू नेविगेशन, तो मैं अगर इसको क्लिक करके आप लोगों को दिखाता हूँ ये है क्या। <clears throat> अच्छा, ये हो ही नहीं रहा क्लिक अभी। अच्छा, ये इंटरफेस थोड़ा सा इन्होंने चेंज करने की कोशिश की है कि पहले तो ऊपर सब चीज़ें लिखी हुई आ रही होती थी, तो अब ये यहाँ पर लिखी हुई आ रही होती हैं, ठीक है। तो जिस बंदे को नए को यूज़ करना है वो नया करे, जिसको पुराने को करना है पुराना करे, लेकिन मुझे आदत है पुराना नेविगेशन यूज़ करने की, तो मैं इसलिए वही वाला यूज़ करता हूँ। सिर्फ उसका इंटरफेस थोड़ा सा चेंज किया हुआ है। अच्छा, अकाउंट इन्फो के अंदर वो मेरी डिटेल्स बता देगा किस बंदे के नाम पे अकाउंट्स बने हुए हैं और सब चीज़ें वगैरह वगैरह। ग्लोबली अकाउंट्स ग्लोबल सेलिंग के अंदर है, notification preferences, login settings, return and settings, gift options. अच्छा, रिटर्न सेटिंग्स वगैरह ये है कि आपकी जब इन्वेंट्री वापस आती है तो किस जगह पे आई जाए, ये वहाँ से आप सेटअप कर सकते हैं। कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया कि इंडिया का सेलर सेंट्रल पकड़ें, जो उसके ऊपर कर सकते हैं करें, जितना कर सकते हैं करें, उससे सीख लें एटलीस्ट बैठ के। गिफ्ट ऑप्शन से अगर आपको कस्टम मैसेज आता है कि मुझे जो मेरी प्रोडक्ट है एज अ गिफ्ट चाहिए तो आप उसकी गिफ्ट रैपिंग वगैरह करवा के भेज सकते हैं। शिपिंग सेटिंग्स के अंदर आप ये चेक कर सकते हैं जो मैंने आपको बताया कि आपकी किस जगह से शिप हो रही है प्रोडक्ट। यहाँ से आप जाके सिर्फ setting as a time of creation, account creation, आप चीज़ सेटिंग सारी छेड़ सकते हैं।
अभी भी छेड़ सकते हैं, इसमें कोई मसला नहीं है। टेक्स्ट सेटिंग में टेक्स्ट वगैरह की बातें आ जाएंगी। यूज़र परमिशन, आप जब किसी को अकाउंट की एक्सेस देते हो, ये मेरा चाइल्ड अकाउंट बेसिकली सॉरी मेरा पेरेंट अकाउंट खुला हुआ है, आपने अगर किसी को चाइल्ड अकाउंट देना हो या उसको सब अकाउंट देना हो, चाइल्ड अकाउंट को सब अकाउंट कहते हैं, तो आप यूज़र परमिशन में जाते हो और वहाँ से जाकर उस बंदे की ईमेल डालते हो, उसका नाम डालते हो और उसके बाद आप उसको चाइल्ड एक्सेस दे देते हो। अगर आप लोगों को चाइल्ड एक्सेस पे भी वीडियो चाहिए तो मुझे आप लोग कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। फिर उस पर हिस्ट्री बताता है कि आपने लास्ट टाइम किन किन लोगों को एक्सेस दी हुई और किन किन को नहीं दी हुई, बस ये सब चीज़ें। और वो अगेन योर इन्फो पॉलिसीज़ और फुलफिलमेंट बाय अमेजन के प्रोग्राम्स के बारे में दो चार बातें बताई हुई हैं। अब ये बातें सारी की सारी घुमा फिरा के घुमा फिरा के पॉइंट की जो बातें हैं सिर्फ ये, आपने सुबह उठ के सिर्फ ऑर्डर चेक करने हैं, सेल्स कितनी आई हैं, बायर्स के मैसेज तो नहीं आए हुए कुछ, बैलेंस कितना है, दैट्स इट। नई प्रोडक्ट लगानी यहाँ से लगा दें या इन्वेंट्री में जाके यहाँ से लगा दें। बाकी मैंने आपको बताया कि ये सबसे इंपॉर्टेंट है, मैनेज एफ बी शिपमेंट, कोई प्लान बनाना है आपने, शिपमेंट प्लान बेसिकली बनाना है, आप उस चीज़ के ऊपर भी काम कर सकते हैं कि मैंने कब इन्वेंट्री चाइना वालों से कब मंगवानी है, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि मैं कब भिजवाऊँ। प्राइसिंग अपनी रख सकते हैं बेस्ट सी कि मुझे कितनी प्राइसिंग रखनी है, ऑर्डर्स कितने आए हैं कितने नहीं आए, एडवर्टाइजमेंट कैसे करनी है, स्टोर ग्रोथ रिपोर्ट्स, रिपोर्ट्स में मुझे पता चलेगा कि मेरी इन्वेंट्री रिपोर्ट्स क्या है और वगैरह वगैरह। एज अ सेलर मुझे क्या क्या रिपोर्ट्स चाहिए, आप सारी यहाँ से देख सकते हैं। नोटिफिकेशन जो चैनल है, सॉरी परफॉर्मेंस नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन है, इसके अंदर आपकी अकाउंट हेल्थ आती है, फीडबैक आती है, क्लेम्स आते हैं और परफॉर्मेंस नोटिफिकेशन सबसे ज़रूरी टैब है इस जगह के ऊपर। Performance network is not necessary, B to B is not necessary. काम की चीज़ें फिर वही है, दोबारा बता दूँ, catalogue, inventory, pricing, orders, advertising और रिपोर्ट्स और परफॉर्मेंस, ये टैब्स इंपॉर्टेंट है। बाकी नीचे जो है ये सारी हर बंदे को शो रहते हैं, it's not necessary. Market places आप देख लें कितनी है, सेल्स देख लें आज कितनी आई है, बैलेंस देख लें, दैट विल बी इनफ, ठीक है। और अगर किसी और टॉपिक पे आप लोगों को चाहिए वीडियोस तो आप लाजमी कमेंट करें, मैं उन चीज़ के ऊपर उन, उन चीज़ों के ऊपर स्पेसिफिकली वीडियोस बनाने की अपनी तरफ से बेस्ट एफर्ट करूंगा। आई होप कि मैंने अपने तरीके से अच्छा समझाने की कोशिश की, आपको सेलर सेंट्रल का ओवरव्यू देने की कोशिश की है। और अगर स्टिल आप लोगों को कुछ समझ नहीं आता, यू कैन टेक्स्ट मी, आप मुझे टेक्स्ट करें आ, मेरे फेसबुक पेज के ऊपर, you can text me on my WhatsApp, मेरा व्हाट्सएप गिवन है मेरे चैनल के ऊपर, मेरे फेसबुक पेज के ऊपर। और अगर आ, समझ आ गए तो दुआ कीजिएगा, मैं हमेशा कहता हूँ मेरे लिए दुआ कीजिएगा अगर समझ आ गए तो। और कोई क्वेश्चन हुए तो आप लोग लाजमी नीचे कमेंट्स में पूछ लीजिएगा। Thank you very much जी, अल्लाह हाफिज़।